मैं शिवाय हरहर महादेव दोस्तों आप सभी का आपके चैनल में बहुत स्वागत है आपका किसी भी काम करने में मन नहीं लगता आपको ऐसा लगता है कि हमारी बुद्धी किसी ने बांध दिये अर्थात किसी भी काम को करने में ना मन लगता है, दिमाग काम नहीं करता है, ना कुछ आइडिया आते हैं, ना कुछ हम अच्छा कर पाते हैं, बहुत उप से गए हैं, हमें ऐसा लगता है कि हम इस काम से परिशान हो रहे हैं, मन इस्थिर नहीं है, चित इस्थिर नहीं है, और बार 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 हमें नुकसान हो कुछ 10% कोई 20% कोई 50% किसी को 100% ऐसा लग रहा हूँ पर कुछ पर्तिशत तो हम इस पूरी परिशानी से हैं गुजरता ही है कोई नो कोई व्यक्ति गुजरता है ऐसी सिचुएशन अगर आपको लगती है तो यह जो मैं बाते आज आपके साथ साजह कर रहा हूं यह आपका ज करें कमेंट्स में भूलेनात का नाम लिखें और वीडियो पूरा देखने के बाद अगर अच्छा लगे तबी से लाइक करें जो भी जैसा भी लगे आप कमेंट्स में अपनी राय खुलकर लिख सकते हैं दूसरी बात है आप चाहते हैं अपनी कुणली का विशलेशन हमसे करवाना या अपनी जोतीर संबंदित कुछ सलह चाहते हैं जो प्रशन आपके मन में है तो स्क्रीन पर हमारे नमबर चल रहे हैं आप वाटसप पर अपोइंट्मेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं उसका फीस शुलक लागोई दोस्तों सबसे पहली बात यहां से शुरू होती जब बुद्धी मानना या मन नहीं लग पाने के पीछे जब व्यक्ति को बार-बार किसी विशे को लेकर परिशान हो जाता है चाहे वो परिवारिक रूप से हो आर्थिक रूप से हो या किसी व्यक्ति ने धोका दे देना चलकपट कर देना उसकी लाइफ में कहीं न कहीं आप खुद को एक अच्छे सा उब्जर्वेशन करेंगे तो आपको धोका चलकपट हुआ है वो चीजे आपकी मना इस्तिती पर इतनी भार ही हो चुकी है कि आप उनसे बार नहीं निकल पाते हैं आपको चीजे बेचेन करती है इसलिए उन चीजों का ठीकरा आप अपने मस अपने मन पर न पढ़ने दे क्योंकि वो अपके काम, व्यापार, रोजगार, नोकरी जो भी है सब में डिस्टिमेंस क्रियेट करेगा और ये एक बहुत बड़ी यात्रा है ऐसा नहीं कि ये चार महिने में रियक्ट करेगा या दो महिने में आपको ये कई दिनों तक रियक काम नहीं बनना, मन नहीं लगना, चीजे खराब होना, तो ये मेंटल प्रेशर दिमाग पर एक प्रेशर लेकर चीजों को करना, तो प्लीज मेरा निवेदन है कि ऐसा ना करें, थोड़ा सा बाहर निकले, जो भी चीजे हैं, जो भी चीजे आपके पास्ट मुहीं या जो भ बुद्धी बांदी, मन नहीं लगता, इस परेशानी से आप धीरे-धीरे बाहर आ जाएगा, क्योंकि जादातर जातकों के साथ यही होता है, जो मैंने आपके साथ साजा किये, तो इसे आप फोलो करें, गुरु मंत्रे का जाब करें, धीरे-धीरे आप इन बाधाओं से, और कोई भी व्यक्ति किसी की बुद्धी नहीं बांद सकता, बस परेशानी हमें हावी हो जाएगा.